Aryan Khan Case को लेकर इस वक्त एक ऐसा खुलासा हुआ है, जिसे सुनकर शाहरुख खान के पैरों के तले से जमीन खिसक जाएगी। मनीष भांगले नाम के एक हैकर ने दावा किया है कि उसे शाहरुख की Manager Pooja Dadlani की कॉल डिटेल निकालने और आर्यन खान की व्हाट्सएप चैट से छेड़छाड़ करने के लिए 5 Lakh रुपए का ऑफर दिया गया है। मनीष के मुताबिक इस काम के लिए उसे दस हजार रुपए एडवांस भी दिए गए हैं। टीवी नाइन मराठी को दिए इंटरव्यू में मनीष ने कहा, मेरे पास 6 अक्टूबर को दो लोग आए। उन दोनों ने अपना नाम आलोक जैन और शैलेश चौधरी बताया। उन्होंने मुझे CDR निकालने का काम दिया। उन्होंने कुछ नंबर बताए, उनमें से एक नंबर उनके मोबाइल में Pooja Dadlani के नाम से सेव था। उन्होंने कुछ व्हाट्सएप चैट को मॉडिफाई करने को कहा। वो बोल रहे थे कि जो कंटेंट कहा जाए वो व्हाट्सएप चैट में ऐड कर दो। उनके मोबाइल में व्हाट्सएप चैट की जो फाइल थी वो आर्यन खान की चैट के नाम से सेव्ड थी। उन्होंने प्रभाकर सेल नाम के एक डमी सिम कार्ड को भी निकालने के लिए कहा। मुझे दस हज़ार रुपये एडवांस दिए। इसके साथ ही मुंबई में एक बड़े केंद्रीय मंत्री से संपर्क करवाने और काम दिलवाने का वादा किया। जब ऑफर देने वाले का नंबर मैंने ट्रू कॉलर में डालकर देखा तो वो सैम डिसूजा का नंबर बता रहा था। मैंने सारी जानकारी मुंबई पुलिस, केंद्रीय गृह मंत्रालय और महाराष्ट्र के गृह मंत्रालय को दे दी है। मनीष भांगले ने आज से पाँच साल पहले उस वक्त महाराष्ट्र के बड़े नेता एकनाथ खड़से का अंडरवर्ल्ड डॉन से कनेक्शन का दावा किया था। उसने कहा था कि दाऊद इब्राहिम के कराची के घर से एकनाथ खड़से को कॉल आया था। बाद में ये बात फर्जी पाई गई थी और फिर उसे गिरफ्तार कर लिया गया था। फिलहाल तो वो जमानत पर बाहर चल रहा है। फिलहाल मनीष के इस दावे पर आप क्या कहेंगे? अपनी राय हमें कमेंट में दीजिए और ज़्यादा ऐसी अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को subscribe कीजिए।